हेलो दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है ये जो मिर्ची होती है ये तीखी क्यों होती है, इसे तीखे होने की क्या वजह है? दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहिए, सब कुछ अच्छे से समझ जाएंगे। और इसी तरह का अद्भुत और अनोखे वीडियो के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करके घंटी को ऑल पर क्लिक कर लीजिए। So let's come to the point. आखिर मिर्ची तीखी क्यों होती है? दोस्तों हम इसे थोड़ा गहराई से समझने की कोशिश करेंगे। दोस्तों इस दुनिया में अगर कोई लोग है जो सबसे ज्यादा तीखी मिर्ची खाते हैं या कहिए तीखा खाते हैं तो वह है हम एशियन महाद्वीप के लोग, जैसे भारत, थाईलैंड, चीन जैसे देश के लोग। और दोस्तों आपको बता दें कि मसालेदार भोजन के लिए हमारा भारत पूरे दुनिया भर में काफी मशहूर है। हमारे भारत के खाने में अगर मिर्ची ना पड़े तो वह भोजन भोजन ही क्या है। मिर्ची का तीखापन हम अपने भोजन में दुनिया भर के लोगों से कहीं ज़्यादा पसंद करते हैं। दोस्तों शुरुआत में वैज्ञानिक ने यह समझा कि मिर्ची का तीखापन मिर्ची के पेड़ के इवोल्यूशन के कारण हुआ। मिर्ची के पेड़ हजारों साल पहले इस तरह से इवॉल्व हुए कि कोई भी जीव इनके फलों को खा ना सके। लेकिन एक रिसर्च ने बताया कि मिर्ची का तीखापन मिर्ची के पेड़ों में इसलिए हुआ कि छोटे-छोटे कीड़े और फफूंद से मिर्ची की रक्षा की जा सके। इसका कारण यह है कि दुनिया भर की अधिकतम तीखी मिर्ची वहीं ज़्यादा तीखी होती है जहां बहुत ज़्यादा बारिश होती है। ऐसे क्लाइमेट में कीड़े लगने की संभावनाएं फलों में ज़्यादा होती है और मिर्ची के पौधे की ऊंचाई ज़्यादा नहीं होती है, इसलिए वैज्ञानिकों का मानना है कि तीखी मिर्ची बारिश वाली एरिया में ज़्यादा तीखी होती है। और भारत की सबसे तीखी मिर्च भूत जोलोकिया है, जो कि आसाम की भारी वर्षा वाले क्षेत्र से ही है। अब दोस्तों बात यह आती है कि मिर्ची के पौधे में ऐसा क्या इवॉल्व हो गया कि मिर्च इतना ज़्यादा तीखा हो गया। दोस्तों दरअसल मिर्ची में एक ऐसा कंपाउंड पाया जाता है जिसे कैप्साइसिन कहते हैं। दोस्तों यही वह कंपाउंड है जो मिर्ची में तीखापन लाता है। दोस्तों हमारे जीभ से लेकर हमारे पूरे शरीर में एक सेंसरी न्यूरॉन्स होते हैं जिसे पॉलीमोडल नोसिरिसेप्टर्स कहते हैं। यह वह रिसेप्टर्स होते हैं जो बहुत ज़्यादा गर्मी में एक्टिव हो जाते हैं और हमारे दिमाग को बताते हैं कि हमें गर्मी लग रही है। इसलिए देखते हैं कि आप गर्मी के मौसम में हमें पसीना निकलने के लिए हमारा ब्रेन शरीर को ठंडा करने के लिए हमारे शरीर को सिग्नल भेजता है और हमारे शरीर को ठंड करने के लिए पसीना निकलना शुरू हो जाता है। दोस्तों जब हम मिर्ची खाते हैं या मिर्ची का थोड़ा सा भी लिक्विड हमारे कोमल त्वचा से कैप्साइसिन हमारे जीभ या हमारे शरीर के सेंसरी न्यूरॉन से कंबाइंड हो जाते हैं और हमें महसूस करवाते हैं जैसे हमारे जीभ में या हमारे कोमल त्वचा जहां मिर्ची का कंपाउंड थोड़ा सा भी लग जाता है वहां जलन सी हो रही हो। हमारा ब्रेन ये समझता है कि कुछ हानिकारक चीज़ है जो शायद हमें जला सकती है, वह हमारे स्किन के कांटेक्ट में आ गई है, इसलिए मिर्ची हमें तीखा सा लगता है। और जैसे ही हमारे ब्रेन को मिर्ची के तीखेपन का एहसास होता है तो तुरंत ही हमारा दिमाग शरीर के जलन वाले हिस्से के आसपास को सिग्नल भेजता है ठंडा करने के लिए, इसलिए हमारे जलन वाले हिस्से के आसपास पसीना आने लगता है, दिल की धड़कन तेज हो जाती है और व्यक्ति वैसा ही फीलिंग करता है जैसे फ्लाइट या फाइट रिस्पॉन्स में करता है। दोस्तों अब प्रश्न यह भी उठता है कि इतनी तीखी होने के बाद भी मनुष्य मिर्ची को क्यों खाता है? तो दोस्तों इसका जवाब कुछ वैज्ञानिकों ने दिया है कि मनुष्य को दर्द और चैलेंज कुछ ज़्यादा ही पसंद होता है अपने आप में, या कहिए खुद को चैलेंज करना बहुत ही पसंद करते हैं। और दोस्तों इस बारे में अभी सही सही तो किसी को पता नहीं है, पर टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, बहुत जल्द ही पता चल जाएगा कि मनुष्य मिर्ची तीखी होने के बावजूद भी क्यों खाता है। दोस्तों वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूले। और दोस्तों आप यहाँ तक वीडियो देखे हैं तो दिल से thank you very much. फिर मिलेंगे अगले किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।